इस वीडियो में हम history का टॉपिक है द्वितीय विश्व युद्ध एवं पाकिस्तान की मांग। इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको एक बार ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कथन और कारण वाला। कथन दिया हुआ है कि 1939 में सभी प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया था। इसका कारण बताया जा रहा है कि कांग्रेस ने द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में वायसराय के जर्मनी के विरुद्ध युद्ध घोषित कर देने के निर्णय को स्वीकार नहीं किया था। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए, जो 1939 में कांग्रेस के सभी प्रांतों ने मंत्रिमंडलों से त्यागपत्र दे दिया, क्यों? क्योंकि कांग्रेस ने द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में वायसराय के जर्मनी के विरुद्ध युद्ध घोषित कर देने के निर्णय को स्वीकार नहीं किया था। तो क्या हो जाएगा? कथन और कारण दोनों सही हैं और जो कारण है वो सही व्याख्या कर रहा है इस कथन का, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के समय में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? इसे दो क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं कि जब स्वतंत्रता हमें मिली, भारत जब स्वतंत्र हुआ तो उस समय में ब्रिटेन का जो प्रधानमंत्री कौन था? उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था क्लेमेंट एटली। लेकिन जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो रही थी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर कब हुई थी? 1939 से लेकर के 45 तक, इस बीच में द्वितीय विश्व युद्ध हुई थी। तो इस समय में यहाँ पर जो प्रधानमंत्री था वो कौन था? Winston Churchill. नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी देखिए कथन कारण वाला है। कथन क्या कह रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अंग्रेजों को सहयोग प्रदान किया था। अब इसका कारण बता रहे हैं क्योंकि उन्हें पूर्ण स्वराज प्राप्त करने की आशा थी। तो क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, दोनों सही हैं और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी?
जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रही थी तो उस समय में जो भारत था, जिसमें राष्ट्रीय कांग्रेस थी, इसकी क्या नीति थी? तो इन्होंने देखिए पूर्ण स्वतंत्रता का आश्वासन मिलने पर ब्रिटेन को सहयोग दिया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1939 में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों में त्यागपत्र दे दिया था। इसके बारे में आपको बताना है यहाँ। तो यहाँ पर न, यहाँ पर 1939 में जो कांग्रेस मंत्रिमंडल थी उसने त्यागपत्र दे दिया था। तो उसका कारण यहाँ पर पूछ रहे कि क्यों दिया था। कांग्रेस अन्य चार प्रांतों में मंत्रिमंडल नहीं बना पाई थी इसलिए त्यागपत्र दे दिया, बिल्कुल नहीं। दूसरा, कांग्रेस में वाम पक्ष के उदय को उदय से मंत्रिमंडल का कार्य कर सकना असंभव हो गया था, ये भी नहीं है। उनके प्रांतों में बहुत अधिक सांप्रदायिक अशांति थी, नहीं। इन तीनों ही कारणों से उन्होंने यहाँ पर इस्तीफा नहीं दिया था। क्यों दिया था? कांग्रेस ने द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में जो वायसराय के जर्मनी के विरुद्ध युद्ध घोषित कर देने के निर्णय से अस्वीकार थी, अस्वीकार कर रही थी, इसी कारण इन्होंने त्यागपत्र दिया था, ना कि इन कारणों से। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए सेकेंड क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध, द्वितीय महायुद्ध कब समाप्त हुआ था? मैंने आपको डेट बताई हुई है। तो देखिए ये स्टार्ट कब हुई थी? स्टार्ट हुई थी 1939 में और एंड कब हुई थी? 45 में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का विचार किसने दिया था? आंसर क्या होगा? मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का जो विचार है इसको किसने दिया था? आंसर हो जाएगा सर मोहम्मद इकबाल। सर मोहम्मद इकबाल ने ही जो मुसलमान थे उनके लिए एक अलग राष्ट्र बनाने का जो विचार है दिया गया था इनके द्वारा। नेक्स्ट है, भारतीय मुसलमानों के पृथक राज्य के लिए पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? अगर आपसे पूछे कि मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का निर्माण के लिए विचार, तो सही सर मोहम्मद इकबाल ने दिया था। और जो पाकिस्तान शब्द है यानी कि मुसलमानों के लिए जो अलग राष्ट्र बनेगा उसका नाम क्या रखा जाएगा? पाकिस्तान। तो इस नाम जो है इसका प्रयोग सबसे पहले किसने किया, इस या इस नाम को किसने दिया था? तो वो थे चौधरी रहमत अली व उनके मित्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? पाकिस्तान के लिए एक अलग यहाँ पर राज्य बनाने होंगे, इसके लिए जो आंदोलन उठने लगी थी, इसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा किया गया था। पृथक राष्ट्र की मांग का विचार किसके द्वारा रखा गया? मोहम्मद इकबाल के द्वारा। और पाकिस्तान जो शब्द है इसका नाम किसने रखा? तो चौधरी रहमत अली व उनके मित्र ने। और इसके लिए जो आंदोलन हुए इसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? तो मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा किया गया। ये तीनों ही क्वेश्चन एक ही रिलेटेड है, इसको एक साथ याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कथन है, नेहरू एक राष्ट्रभक्त है जबकि जिन्ना क्या है? एक राजनीतिज्ञ है। ये जो कथन है किसके द्वारा कहा गया था? तो जिन्होंने पाकिस्तान मुसलमानों के लिए एक अलग राष्ट्र होना चाहिए करके अपना विचार दिया था, उन्हीं के द्वारा कहा गया था कि नेहरू क्या है, एक राष्ट्रभक्त हैं, जबकि जिन्ना क्या है, एक राजनीतिज्ञ हैं। तो किसने कहा था? सर मोहम्मद इकबाल ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? मोहम्मद अली जिन्ना जो थे, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए जो भी आंदोलन हुए उसके नेतृत्व किया था, किसने? मोहम्मद अली जिन्ना। तो इन्हीं को मुस-, हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसके द्वारा कहा गया था? सरोजनी नायडू के द्वारा कहा गया था कि मोहम्मद अली जिन्ना हिंदू मुस्लिम एकता के दूत हैं। सरोजनी नायडू जो है भारत की प्रथम राज्यपाल हैं, पहली महिला राज्यपाल हैं सरोजनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1940 में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा था? जब मुस्लिम लीग की अधिवेशन हुई थी कहाँ? 1940 में पाकिस्तान, तो इसके लिए पाकिस्तान के लिए अलग यहाँ पर प्रस्ताव रखा गया, तो किसके द्वारा रखा गया था इस प्रस्ताव को? रहमत अली के द्वारा यह प्रस्ताव रखा गया था। अब देखिए यहाँ पर जो मुसलमानों के लिए एक अलग राष्ट्र होना चाहिए, इसका विचार किसके द्वारा दिया गया? मोहम्मद इकबाल का। और इसके लिए जो भी आंदोलन हुए उसका नेतृत्व किसने किया? मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा किया गया था। और आ, जो पाकिस्तान शब्द है, शब्द उसको किसके द्वारा दिया गया था? चौधरी रहमत अली और उनके मित्रों के द्वारा। और यहाँ पर जो प्रस्ताव रखा गया 1940 में, किस चीज़ का प्रस्ताव? पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव, तो ये भी रहमत अली के द्वारा यहाँ पर रखा गया था मुस्लिम लीग के अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी?
तो यहाँ पर जो भी मुसलमान हैं उनके लिए एक पृथक देश होना चाहिए। इसके लिए प्रथम बार जो अभिव्यक्ति हुई, यानी कि बोला गया, कहाँ पर बोला गया था? 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन के इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में। इसकी अध्यक्षता जब इकबाल कर रहे थे तो इन्हीं के द्वारा यहाँ पर इसका विचार रखा गया था मुस्लिम लीग के इलाहाबाद के अधिवेशन में 1930 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला प्रस्ताव कब पारित किया गया? प्रस्ताव कब पारित हुआ? यहाँ पर 1940 में यहाँ पर प्रस्ताव रखा गया था इनके अधिवेशन में। जैसे हमने यहाँ पर क्वेश्चन देखा हुआ था कि मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान सृजन का प्रस्ताव किसके द्वारा रखा गया था? रहमत अली के द्वारा 1940 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन तिथि थी जब मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस मनाया था? तो पाकिस्तान यहाँ पर मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस कब मनाया था? 23 मार्च उन्नीस को। 23 मार्च सुन के आपको एक और ईयर याद आई होगी, 23 मार्च 1931, जिसमें भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु तीनों को फांसी दे दिया गया था। इसी डेट 23 मार्च उन्नीस को ही पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया गया, किनके द्वारा? मुस्लिम लीग के द्वारा। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन 1940 की अध्यक्षता किसने की थी? किसके द्वारा इसकी अध्यक्षता की जा रही थी? तो यहाँ पर अली, मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा यहाँ पर की इसकी अध्यक्षता की जा रही थी। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन जिसमें जिन्ना के दो राष्ट्र सिद्धांत को मान्यता दी गई थी, वह कहाँ पर हुआ था? यह अधिवेशन हुआ था लाहौर अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग ने भारत के विभाजन की मांग का प्रस्ताव अपने किस अधिवेशन में किया था? तो मुस्लिम लीग ने ही सबसे पहले यहाँ पर जो भारत विभाजन है इसकी मांग का प्रस्ताव रखा था। कहाँ पर रखा था? लाहौर अधिवेशन में रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक आ, कौन सा एक कथन है मोहम्मद अली जिन्ना के विषय में सही नहीं है, उसको बताना है।
तो वे दो राष्ट्र सिद्धांत के समर्थक थे, जिन्होंने पाकिस्तान और भारत अलग मांग की थी। उन्होंने 1940 के मुस्लिम लीग के लाहौर के वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता की थी और असहयोग आंदोलन में उन्होंने भाग नहीं लिया था। ये तीनों ही सही हैं, लेकिन ये रॉन्ग है, वे डायरी रखते थे, गलत है ये मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में। अब देखिए व्यक्तिगत सत्याग्रह एवं क्रिप्स मिशन से क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सत्याग्रह किसने आरंभ किया था? इंडिविजुअल सिविल डिसोबीडियंस किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? तो देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग लगाना है विनोबा भावे, इनके ये प्रथम सत्याग्रही भी थे, ठीक है, आंसर ये हो जाएगा। देखिए ये वाला क्वेश्चन पढ़िए, महात्मा गांधी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के लिए प्रथम सत्याग्रही कौन चुना गया था? तो ये देखिए व्यक्तिगत सत्याग्रह जो था ना, बेसिकली स्टार्ट महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था, लेकिन ऑप्शन में है नहीं। और प्रथम सत्याग्रही कौन थे? विनोबा भावे, इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा? विनोबा भावे। यहाँ पर महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के लिए सबसे प्रथम सत्याग्रही किसे चुना था? विनोबा भावे को चुना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? सर्वोदय शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? आंसर क्या हो जाएगा? जयप्रकाश नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सत्याग्रह में विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही चुना गया था, जबकि दूसरा सत्याग्रही कौन था? दूसरा सत्याग्रही कौन था? आंसर क्या हो जाएगा? पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक, पहला में याद रखिएगा आचार्य विनोबा भावे, दूसरे नंबर के जो थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के आंदोलनों को राजनैतिक फिरौती कहा था?
इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? आंसर है लॉर्ड लिनलिथगो। देखिए, लॉर्ड लिनलिथगो ने क्या कहा था? गांधी जी के जो भी आंदोलन थे उनको राजनैतिक फिरौती कहा था। नेक्स्ट है, किसकी दृष्टि से क्रिप्स प्रस्ताव एक टूटते हुए बैंक के नाम एक उत्तर दिनांकित चेक यानी कि post dated cheque upon a crashing bank, यानी कि एक ऐसा चेक बुक जिसका तो डेट जो है वो समाप्त हो चुका है। किसके द्वारा कहा गया था? महात्मा गांधी जी के द्वारा कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे? तो यहाँ पर क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार कौन थे? जवाहरलाल नेहरू और मौलाना आज़ाद। नेक्स्ट है, भारत में क्रिप्स मिशन किस वर्ष आया? तो ये देखिए, क्रिप्स मिशन 1942 में आया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? क्रिप्स मिशन को भारत में किसके द्वारा भेजा गया था? विंस्टन चर्चिल के द्वारा भेजा गया था। नेक्स्ट है, सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की योजना में परिकल्पना थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या परिकल्पना थी स्टेफोर्ड क्रिप्स की? इनके कहना था कि भारत को द्वितीय विश्व युद्ध के बाद डोमिनियन स्टेट दे देना चाहिए। नेक्स्ट, 1942 के क्रिप्स मिशन का एक महत्वपूर्ण पहलू क्या था? तो 1942 के क्रिप्स मिशन का एक महत्वपूर्ण पहलू ये था कि द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत पश्चात भारत संघ की स्थापना करना और उसे डोमिनियन पद प्रदान करना, ये इसका उद्देश्य था।